जम्मू कश्मीर के इतिहास में सबसे बड़े 25,000 करोड़ के roshni land scam में किस तरीके से बंदरबाट हुई उसका पर्दाफाश होना शुरू हो गया है। आखिर कैसे उन्होंने गरीबों के घर रोशन करने के नाम पर बनाए गए कानून की आड़ में करोड़ों रुपए की सरकारी जमीन हड़प ली थी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका facts bucket YouTube चैनल में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाईकोर्ट के आदेश के बाद सोमवार को उन नेताओं की पहली सूची सार्वजनिक हुई जिन्होंने सरकार की संपत्ति को अपनी और परिवार की संपत्ति में बदल दिया था। जांच में पीडीपी सरकार में वित्त मंत्री रहे हसीब दाबू समेत पूर्व गृह मंत्री सज्जाद, पूर्व मंत्री अब्दुल मजीद वानी, असलम गोनी, नेशनल कांग्रेस के पूर्व मंत्री सैयद आखून और जेके बैंक के पूर्व चेयरमैन एम वाई खान। इसके अलावा नौकरशाहों, कुछ व्यापारियों के और इनके रिश्तेदारों के नाम भी शामिल हैं। बताया जाता है कि अभी तीन से चार और सूची आएगी। जाहिर है कि कई और नाम सामने आना भी बाकी है। हाईकोर्ट ने 9 अक्टूबर को अपने आदेश में सभी आवंटन को रद्द करते हुए सीबीआई को घोटाले की जांच सौंपी थी। इसके बाद सीबीआई ने घोटाले की परतें उधेड़ना शुरू कर दिया था। क्या है रोशनी एक्ट land scam? गरीबों के घर को रोशन करने के नाम पर नेशनल कांग्रेस सरकार ने जम्मू कश्मीर भूमि एक्ट 2001 लागू किया। तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर फारूक abdulla ने साल 1990 में हुए अतिक्रमण को इस एक्ट के दायरे में लाकर नियमित करने का फैसला किया। सरकार का कहना था इसका सीधा फायदा उन किसानों को मिलेगा जो सरकारी भूमि पर कई सालों से खेतीबाड़ी करते थे। इससे होने वाली आमदनी से जम्मू कश्मीर में बिजली पैदा कर गरीबों के घर को रोशन किए जाना था। मगर एक्ट का फायदा उठाकर राजनेताओं ने, नौकरशाहों ने और व्यवसायियों ने सरकारी और वन भूमि की बंदरबांट की। साल 2005 में mupti मोहम्मद सईद के नेतृत्व वाली पीडीपी सरकार ने योजना का दायरा 2004 तक हुए कब्जों तक सीमित कर दिया था। वहीं गुलाम नबी आजाद के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार ने इसे साल 2007 तक सीमित किया। योजना के तहत सरकारी जमीन को नियमित करने के लिए कई नए अतिक्रमण हुए। साल 2014 में कैग ने अपनी रिपोर्ट में 25,000 करोड़ के घोटाले का जिक्र किया और हंगामा मच गया। इस दौरान कई याचिकाएं भी लगी। 13 नवंबर 2018 को हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने रोशनी एक्ट के तहत हर तरीके के लेन देन पर रोक लगा दी थी। चंद दिनों बाद 28 नवंबर 2018 को तत्कालीन राज्यपाल सत्यपाल मलिक की अध्यक्षता में प्रदेश प्रशासनिक परिषद ने भी रोशनी एक्ट के तहत हर तरह से लेन देन पर रोक लगा दी थी। आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। जय हिंद।